के देखांगे कि law of conservation of mass किसने बोलांगे, कि जो law of conservation of mass है वो आपा किसने बोलांगे। तो इसमें आपा के होगा कि कोई भी हनी जो अपना यो लॉ है यो के कहे है कि mass can neither be created nor be destroyed, कि जो मास है ना, ना तो वो बनाया जा सकता ना वो खत्म हो सकता। कहने का मतलब क्या हुआ कि जितना मास आप पहला लेवांगे उतना ही मास के होना चाहिए बाद में होना चाहिए। तो इस यो लॉ अपना के कहूगा कि total number of number of atoms या total mass of atoms in reactant is equal to total mass of atoms in product. कि जो टोटल मास होगा नहीं एटम्स का या टोटल नंबर ऑफ एटम्स होंगे, जितने रिएक्टेंट साइड में होंगे नहीं उतने किसमें होंगे प्रोडक्ट साइड में। तो यो हो अपना के होगा law of conservation of mass कब है। इसे ना आपा के वहां balanced chemical equation. Balanced chemical equation का मतलब ये है कि वह equation है जिसमें जो रिएक्टेंट साइड है और जो प्रोडक्ट साइड है उसमें जो एटम्स होंगे, नंबर ऑफ एटम्स होंगे या जो मास ऑफ एटम्स होगा वो सेम होगा। तो इसका आप एग्जांपल लिखना चाहवा तो यार तो आप अगली हेडिंग बनावा बैलेंस्ड Chemical equation. तो ये बापा अड़े तक ये बोलेंगे कि when the number of atoms या mass of atoms is same in both sides, या तो आप रिएक्टेंट ले लिया या तो प्रोडक्ट ले लिया, और जो मास होगा नहीं वो सेम हो या नंबर ऑफ एटम्स होंगे में सेम होंगे, तो उस केस में आप क्या बोलेंगे कि जो भी अपनी Chemical equation है वह की है बैलेंस्ड है। इसका आप एग्जांपल देखना चाहवा तो क्या हो जाएगा जिंक सल्फ्यूरिक एसिड, कि जिंक में जब आप ने सल्फ्यूरिक एसिड मिलावांगे तो उसमें तो आपने क्या मिल जाएगा जिंक सल्फेट जिंक सल्फेट प्लस में हाइड्रोजन गैस। तो आड़त आप लिखना चाहवा सेकंड स्टेप के वैसे के फॉर्मूला लिखना, सिंपल लिखांगे क्या होगा जेड एन प्लस में सल्फ्यूरिक एसिड मतलब H two S O four. तो अर्थ अपन के मिल जाएगा Z N S O four plus में एच टू। तो जो देखो यह जिंक इस साइड भी एक है, इस साइड भी एक है, एच इस साइड भी दो है, इस साइड भी दो है, एस भी एक है इस साइड, इस साइड भी एक, ओ इस साइड भी फोर है, इस साइड भी फोर है। कहने का मतलब क्या हुआ कि जितने एटम्स रिएक्टेंट साइड में है उतने एटम प्रोडक्ट साइड में है, तो जो total number of reactant and product है वो दोनों सेम है एटम्स का। तो उस केस में आप क्या बोलेंगे, जो भी अपनी equation है वह के है बैलेंस Chemical equation है। इब अपन देखांगे कि कोई भी Chemical equation है आप उसने बैलेंस किस टाइप तक कर सका। हाँ तो आप नेक्स्ट हेडिंग के लिखांगे balancing a chemical equation. Chemical equation कि कोई भी Chemical equation है उसने आप बैलेंस किस टाइप तक कर सका। तो सबसे पहले आप के लिखांगे अपनी equation कि जो अपनी equation होगी वह क्या होगी। तो मान लिया आप equation के लेवांगे एफ ई प्लस में एच टू ओ, इस तरह अपन के मिलेगा F E three O four plus में एच टू। तो इस केस में देखो कि ना तो एफ ई के एटम्स इक्वल है, ना एच, एच के एटम्स इक्वल हैं अपने, ना ओ के एटम्स इक्वल हैं। तो इस केस में आप क्या लिखांगे कि जो अपनी बैलेंसिंग का स्टेप वन होगा वो क्या होगा, put it into the boxes के, पुट एटम्स इन बॉक्सेज, कि जो भी एटम्स है नहीं अपन बॉक्सेस में पुट करने हैं। बॉक्स में पुट करने का मतलब ये है कि जो ये एटम्स हैं, जो भी वो कंपाउंड अपन गिवन है, इसमें अपन कोई भी चेंज नहीं करना है। चेंज करना है तो किस चीज में करना है कि आप कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर सका, हाँ, लेकिन इस चीज में जो पहले ली थी अपन और जो बाद ली थी नहीं, इसमें कोई चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक है। सेकंड स्टेप के लेवांगे आप स्टेप टू, तो क्या लिखांगे कि जो भी अपने टेबल बनावांगे उसमें क्या होगा कि रिएक्टेंट साइड में कितने हैं और प्रोडक्ट साइड में कितने हैं, उसके बाद एलिमेंट कौन से कौन से हैं। तो देखो आड़ एलिमेंट कौन से कौन से हैं, पहला तो की है एफ ई है, उसके बाद हाइड्रोजन है, उसके बाद ऑक्सीजन है। इस साइड भी एलिमेंट्स देखने कितने कितने हैं, तो रिएक्टेंट में एफ का कितना है, एक है, एच के कितने हैं, दो हैं, ऑक्सीजन का कितना है, एक है। नुए प्रोडक्ट साइड में देखेंगे तो एफ के कितने हैं, तीन है, ऑक्सीजन के कितने हैं, चार है, एच के कितने हैं, दो। ई बापा नु देखेंगे कि जो भी मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स होंगे नहीं अपन ने सबसे पहला वो बैलेंस करना है। तो इस केस में अपन ने मैक्सिमम नंबर ऑफ बैलेंस कितने दिखे हैं, यो दिखे। तो अपन ने क्या करना पड़ेगा कि रिएक्टेंट साइड में जित भी ओ है नहीं ओडे क्या करना पड़ेगा, चार तय मल्टीप्लाई। क्यों, क्योंकि four is equal to four हो जाए। तो ई बापा के लिखांगे इस equation है नेक्स्ट में एफ ई प्लस में four H two O F E three O four plus में एच टू। अपना काम था इसने बॉक्सेस में बंद करना, ठीक है। ये आप नेक्स्ट स्टेप में फिर क्या करांगे कि एलिमेंट लिखांगे, रिएक्टेंट साइड में कितने होंगे और प्रोडक्ट साइड में कितने होंगे। तो एलिमेंट कौन से कौन से हैं, एफ ई है, एच है, ये थोड़ी चेंज होंगे। उसके बाद ये एफ ई देखांगे तो इस साइड कितना है, एक है, इस साइड कितने हैं, तीन है। आड़े एच देखांगे तो इस साइड कितने हैं, एट है, आड़े कितने हैं, दो हैं। ऑक्सीजन देखांगे तो आड़े भी चार है, आड़े भी आड़े है दो। तो ई अपना क्या होगा, आप इसने बैलेंस कर लेंगे, इसने तीन ते मल्टीप्लाई कर लिया, इसने दो ते, तो क्या हो जाएगा कि रिएक्टेंट साइड में जित भी एफ ई होगा और आपने तीन ते मल्टीप्लाई करनी है, अब प्रोडक्ट साइड में जित भी एच एट है, टू है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन तो अपनी बैलेंस हो ली नहीं, फोर इस साइड है, फोर इस साइड, तो आप आड़े के लिखांगे फोर। तो जो इसकी मल्टीप्लाई होगी किस तो होगी, फोर टाइम किस साइड में, मतलब जित भी एच होगा ओड़े के करना है अपन ने चार टाइम मल्टीप्लाई करना है, और जित भी एफ ई होगा ओड़े अपन ने करना है तीन टाइम मल्टीप्लाई। तो इस केस में आप क्या लिख देंगे, तीन एफ ई प्लस में फोर एच टू ओ, इस अपन ने क्या मिल गया F E three O four plus में फोर एच टू। तो ई आप देखांगे नहीं तो अपना क्या था कि जो भी बॉक्स में चीज थी वो चेंज नहीं होनी चाहिए। आड़े एफ ई था, आड़े भी एफ ई, आड़े एच टू ओ था, आड़े भी एच टू ओ, F E three O four था, आड़े भी न्यू है, एच टू है, यहाँ पे भी ऐसे ही, ठीक है। तो यहाँ पे ही आप क्या लिखांगे, नू देखांगे कि बैलेंस है कि नहीं, तो वो अपना अटका वाला स्टेप कि एलिमेंट लिखे, रिएक्टेंट साइड में कितने हैं वो लिखे, प्रोडक्ट साइड में कितने हैं वो लिखे। तो जो एलिमेंट है वो कौन से कौन से हैं, एफ ई है, एच है, ओ है। तो रिएक्टेंट साइड में कितने हैं, तीन है, इस साइड भी कितने हैं, तीन है। एच के इस साइड भी आठ है, चार दूनी आठ, इस साइड भी आठ है। ऑक्सीजन के इस साइड भी चार है, इस साइड भी चार है। तो जो ये अपनी equation है वह बैलेंस हो चुकी है। पहला काम इसने बॉक्सेस में बंद करो। सेकंड काम, जो भी अपन एलिमेंट्स की टेबल बनानी है कि जो भी जो मैक्सिमम अमाउंट में होगा पहले उसने आप बैलेंस कराएंगे, बस इसमें यही कंडीशन है, बाकी इसमें कोई इतनी खास सी कंडीशन नहीं है। तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सको हो। तो ई बापा चलेंगे अपनी मेन रिएक्शंस पे कि जो जो अपनी रिएक्शंस हुए हैं कौन सी कौन सी उसके हैं। तो सबसे फर्स्ट जो रिएक्शन आओगी वो अपनी क्या होगी, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कि जो आप कॉम्बिनेशन किसमें बोलेंगे, तो कॉम्बिनेशन है, कॉम्बिनेशन के दिखेगा अपन नाम तो ही समझ आ रहा है कि कोई भी चीज है वहां आपस में कंबाइन हुई होंगी। तो अपना नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन किसने बोलेंगे आप कि जब है ना दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट आपस में कंबाइन होकर सिंगल प्रोडक्ट दें, कि मतलब दो चीज कंबाइन हुई आपन एक चीज मिल गई तो उस चीज ना आप क्या मिलांगे, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। इसकी डेफिनेशन देवांगे तो क्या हो जाएगा, when two or more reactants combine to form a single product. कि कोई भी जब दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट आपस में कंबाइन होकर ना सिंगल प्रोडक्ट देंगे तो उस केस में आप क्या बोलेंगे, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। इसके एग्जांपल लिख सकते हैं C plus O two, तो इससे क्या मिल गया सी ओ टू पे। तो रिएक्टेंट तो कितने हैं दो, और जो प्रोडक्ट है अपना कितना मिला अपन है एक। नुए आप के लिख कहाँ formation of H two O, H two plus O two तो अपन के मिला है एच टू ओ मिला है, लेकिन जो यह equation है अपन बैलेंस करनी है, आड़े ओ का एक है आड़े दो है, तो आड़े भी दो ते मल्टीप्लाई आड़े भी दो ते मल्टीप्लाई, तो यह क्या हो गया अपनी कॉम्बिनेशन रिएक्शन। इसके बाद इस कॉम्बिनेशन में दो चीज आवे है कि एक तो एक्सोथर्मिक के हुआ है, एक एंडोथर्मिक के हुआ है। कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन कौन सी हुआ है, एंडोथर्मिक कौन सी हुआ है। तो एक्सोथर्मिक किसने बोलांगे आप, वह रिएक्शन है जिसमें जब भी होगी तो अपन हीट मिले। एंडोथर्मिक कौन सी होंगी जिसमें अपन हीट देनी पड़े। तो इसमें क्या बोलांगे आप कि those reactions in which heat is released during the reaction, कि जब भी अपन रिएक्शन देखांगे तो उसमें क्या होगी, हीट रिलीज होगी। नु एंडोथर्मिक में क्या बोलांगे कि जी those reaction जिसमें अपन हीट के करनी पड़े, देनी पड़े, in which heat is added या गिवन ड्यूरिंग दी रिएक्शन, उसने आप के बोलांगे कि एक्सोथर्मिक बोलांगे। ठीक है, एंडोथर्मिक बोलांगे कि एक्सोथर्मिक में तो, तो क्या होगा, जब आप सिंपल फ्लास्क की हेल्प देखना चाहवा तो एक्सोथर्मिक तो क्या है कि आपने हीट मिली है, और जब एंडोथर्मिक होगी तो आपने हीट उस तक देनी पड़ेगी। ठीक है, उसके बाद की है अपनी जो नेक्स्ट डेफिनेशन है वह क्या होगी, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन का जस्ट उल्टा डिकम्पोजिशन रिएक्शन। कि डिकम्पोजिशन, डिकम्पोजिशन मतलब कोई भी चीज है वह डिकम्पोज होगी, डिकम्पोज मतलब हुआ टूट गई। तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन किसने बोलेंगे आप, जब कोई भी सिंगल रिएक्टेंट तो सिंगल होवे है ना, single reactant broken into two or more simple products, कि जब कोई अपना सिंगल रिएक्टेंट होगा वो टूट कर ना किसमें टूट जाए, टू और मोर सिंपल प्रोडक्ट्स में टूट जाए, तो उसके इसमें आप क्या बोलेंगे, डिकम्पोजिशन रिएक्शन बोलेंगे। तो इसका आप एग्जांपल देखना चाहो तो क्या हो जाएगा, टू एच टू ओ था वो किसमें टूट जाएगा, टू एच टू प्लस में ओ टू में। नुए मान लिया आप के ले लिया टू ए जी सी एल ले लिया तो इस केस में क्या हो जाएगा? टू ए जी प्लस में सी एल टू। तो याद हो गया कि डिकम्पोजिशन रिएक्शन आप किसने बोलेंगे। तो अब अपनी जो नेक्स्ट डेफिनेशन है वह क्या की आओगी कि डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन आप किसने बोलेंगे। डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट मतलब की है कि डिस्प्लेसमेंट होना है, लेकिन कोई भी चीज है इतनी आसानी तो थोड़ी डिस्प्लेसमेंट होवेगी कि भाई मान लिया मैंने कुछ भी पहले था, कोई भी पुरानी चीज है वो है ना, मान लिया अपने घर में छोटा सा टीवी है, उसके बाद अपन नई एलईडी लेकर आनी है, तो वो नू तो कोनी कि आप अशोक की एलईडी ले आए। तो मतलब कहने का मतलब क्या है कि जो एलईडी है ना वो अपन इतनी ज्यादा पसंद आओगी, इतनी ज्यादा अट्रैक्शन हो जाए, कितनी ज्यादा उसमें क्वालिटी हो जाए है कि उसकी बजाय छोटा टीवी की बजाय जो एलईडी के वो है स्ट्रॉन्ग हुआ है, जब वो उसने डिस्प्लेस कर सके। तो नू इसमें आप के बोलांगे कि जब है ना मो के ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट मेटल है जी, वह के कर दे एलिमेंट लेस रिएक्टिव एलिमेंट ने डिस्प्लेस कर दे, के छोटा टीवी तो क्या हो जाएगा लेस रिएक्टिव, बड़ी एलईडी की होगी मोर रिएक्टिव। तो सिंपल इसकी डेफिनेशन देवांगे तो क्या हो जाएगा, when a more reactive element displace a less reactive element from its salt solution. कि कोई भी के लेना है अपन है ज्यादा रिएक्टिव एलिमेंट लेना है वो डिस्प्लेस कर दे किसी भी लेस रिएक्टिव एलिमेंट ना उसके साल्ट के सॉल्यूशन में तय, उसने आप के बोला हाँ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन बोला। इसका आप एग्जांपल देखना चाहो तो क्या हो जाएगा, जेड एन प्लस में सी यू एस फोर, तो अपन अर्थ के मिल जाएगा Z N S O four plus में सी यू. नु में क्या हो जाएगा, पी बी ले लिया अपन है प्लस में सी यू सी एल टू, तो इस अपन के मिल जाएगा P B C L two plus में सी यू. तो इस रिएक्शन ने आप के कहांगे अपनी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। ठीक है, अब अगला जो स्टेप है अपना वो क्या का होगा, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। क्या देखेंगे आप, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। प्रेसिपिटेट का मतलब क्या होगा, प्रेसिपिटेशन का मतलब क्या होगा, जब आप किसी भी सोल्यूशन में ना कोई चीज डिजोल्व कर रहा कि मैं लिया आप पानी ले लिया उसका उसमें आप चीनी का सोल्यूशन बनावा तो क्या हो जाएगा, उसमें वह कम्प्लीटली डिजोल्व हो जाएगी, डिजोल्व हो जाएगी, लेकिन एक टाइम तो ऐसा होगा कि जिसमें वह क्या हो जाएगी, डिजोल्व होना बंद हो जाए, तो वह नीचे सेटल डाउन हो जाएगी। तो सिंपल लैंग्वेज में आप इसने क्या बोल कहा पीपीटी। जे आप इसकी डेफिनेशन लिखना चाहा तो क्या लिखांगे इसकी डेफिनेशन है कि ए वाइट सब्सटेंस, वाइट या किसी भी सब कलर का उसका, वो तो अपना जो सॉल्यूशन लिया अपन है वो उस पर डिपेंड होगा, which is insoluble in solution, given solution. कि जो भी आपने सॉल्यूशन लिया है उसमें जो भी सब्सटेंस के हो जाएगा वो अनडिजोल्व होगा, बल्कि नीचे सेटल डाउन हो जाए, तो उस केस में आप उसने क्या बोलेंगे कि अपने प्रेसिपिटेट बन गए और जो रिएक्शन होगी उसने आप क्या बोलेंगे प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। इसका आप एग्जांपल भी लिखना चाहो तो क्या लिख सको हो, N A two S O four plus में B A C L two, तो इस अपन के मिल जाएगा B A S O four plus में टू एन ए सी एल। तो इनके नाम लिखना चाहो तो आप के लिख सका, ये हो जाएगा sodium sulphate, barium chloride, barium sulphate, sodium chloride. ठीक है, ये अपनी होगी प्रेसिपिटेशन, तो इज कॉल्ड प्रेसिपिटेट। इसने आप के बोलेंगे प्रेसिपिटेट बोलेंगे, और जो रिएक्शन होंगी वही डाल के उसने आप के बोलेंगे प्रेसिपिटेशन रिएक्शन। ये जो अपना नेक्स्ट टॉपिक वो के है डबल डिस्प्लेसमेंट। डबल डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होया कि दो चीजें ने डिस्प्लेस होना है। डिस्प्लेसमेंट में तो अपन के देखा था कि मोर रिएक्टिव आओगा वो लेस रिएक्टिव ने डिस्प्लेस कर देगा, लेकिन अब अपन के देखना है डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। इसमें क्या होगा exchange of ions. Exchange of ions का मतलब क्या है, दो एलिमेंट्स के साल्ट लेवांगे कि वो वाला एलिमेंट्स का जो आयन है उसके साथ अटैच हो जाए, वो वाला उसके साथ अटैच हो जाए, तो उसने आपा के बोला हाँ डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो उनने के बोले, इसकी डेफिनेशन लिखांगे तो क्या लिखांगे, those reactions in which there is an exchange of ions between reactant and between reactants, कि रिएक्टेंट्स के बीच में कि वो एक्सचेंज ऑफ आयंस हो is called double displacement reaction. तो इसका आप एग्जांपल लेना चाहो तो क्या ले लेना सिंपल एच सी एल प्लस में एन ए ओ एच, अड़ता अपन के मिलेगा N A C L plus में एच टू ओ। इसमें क्या होगा, एच सी एल के हुआ अपना एसिड, एन ए ओ एच के हुआ है बेस, यो के बन गया अपना साल्ट, यो के बन गया अपना वाटर। इसे जो equation है इसने आप के बोला हाँ न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। न्यूट्रलाइजेशन में क्या होगा कि जब भी आप कोई एसिड बेस लेवांगे तो वो आपस में क्या हो जाएंगे, न्यूट्रलाइज हो जाएंगे कि साल्ट बना लेंगे, साथ में क्या देंगे अपन एच टू ओ देंगे। तो इसी रिएक्शन आप के एक वहां न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी कहा हाँ। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक है जो अपना ऑक्सीडेशन क्या होगा। ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होगा? ऑक्सीजन का एडिशन, कि एडिशन ऑफ ऑक्सीजन। इसकी कई डेफिनेशन दे इसका। सबसे पहली जो इसकी डेफिनेशन क्या होगी कि when any substance, कि जब कोई भी सबस्टांस है वो गेन कर ले ऑक्सीजन है, when any substance gains oxygen, कि कोई भी सबस्टांस है जब वो ऑक्सीजन का गेन कर ले तो उसने आपा के बोला हाँ ऑक्सीडेशन। सेकंड जो इसकी डेफिनेशन की है लॉस ऑफ हाइड्रोजन, कि लॉस हो जाए उसमें हाइड्रोजन का। थर्ड इसकी जो डेफिनेशन की हो जाएगी कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, कि जिसमें क्या हो जाए लॉस हो जाए किसका, इलेक्ट्रॉन्स का, तो उस केस में भी आप के बोलांगे इसने ऑक्सीडेशन। इनके एग्जांपल देना चाहूँ तो सबसे पहला का कि कोई भी सबस्टांस है गेन्स ऑक्सीजन, तो इस केस में आप के दे इसका हाँ टू एम जी प्लस में ओ टू, तो इस अपन के मिल जाएगा टू एम जी ओ, कि जो मैग्नीशियम है पहले तो अकेला था उसने ऑक्सीजन ले ली तो इसका क्या हो गया ऑक्सीडेशन हो गया। नुए जब सेकंड एग्जांपल देखा कि लॉस ऑफ हाइड्रोजन होना हो तो उस केस में क्या देखांगे टू एन एस थ्री था, पहले तो इस पर हाइड्रोजन थी लेकिन ईब क्या हो जाएगा एन टू प्लस में थ्री एस टू के लॉस ऑफ हाइड्रोजन हो गया। नुए मैं लिया मैंने एन ए ले लिया तो ये क्या हो जाएगा एन ए प्लस प्लस में इलेक्ट्रॉन, ये क्यों होगा स्टेबिलिटी, टू गेन स्टेबिलिटी। ठीक है, ये तो होगी अपनी ऑक्सीडेशन की डेफिनेशन। इवन ये क्या हो जाएगा सेकंड जो डेफिनेशन हो जाएगी क्या हो जाएगा रिडक्शन, वो क्या हुआ है जस्ट इसका अपोजिट। अपोजिट मतलब कि जित इसमें गेन होया वो लूज हो जाएगा, इसमें क्या हो जाएगा when any substance gains hydrogen, तो उस केस में आप क्या बोलांगे कि क्या होया अपना रिडक्शन होया है। नुए सेकंड क्या हो जाएगा इसमें, इसमें तो क्या था लॉस ऑफ हाइड्रोजन, इसमें क्या हो जाएगा लॉस ऑफ ऑक्सीजन। इसमें क्या था लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो इसमें क्या हो जाएगा गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, बस इतना सा चेंज है। ठीक है, नुए भी इसके एग्जांपल लिख लेंगे कि मान ले सी ओ टू था तो वो क्या हो जाएगा सी प्लस ओ टू, के पहले इस पर ऑक्सीजन थी बाद में इसकी ऑक्सीजन चली गई। नुए जे नु देखना हो कि अपन गेन ऑफ हाइड्रोजन होना है तो टू एच सी एल हो जाएगा। नुए अपन देखना मान लिया सी एल ले लिया तो यो इलेक्ट्रॉन गेन करके ना स्टेबिलिटी मिलेगी इसने, तो यो क्या बन गया सी एल नेगेटिव बन गया। तो यो अपना ऑक्सीडेशन हो गया, यो रिडक्शन हो गया। जब ऑक्सीडन ऑक्सीडेशन और जो रिडक्शन होगा वो वन स्टेप में हो जाए तो उस केस में आप क्या बोलेंगे कि रिडॉक्स रिएक्शन होगा। तो देखो ये आपने दिखा कौन होगा, तो क्या क्या लिखा है मैंने कि जब भी कोई सबस्टांस है वो गेन कर ले हाइड्रोजन है तो उस केस में आप क्या बोलेंगे रिडक्शन होगा। जैसे ये देख लिया सी ओ टू था पहले इस पर ऑक्सीजन थी लेकिन बाद में सी प्लस ओ टू बनने की वजह से जो ऑक्सीजन है वो लूज होगी। मैं सेकंड स्टेप के बोला है loss of oxygen, loss of oxygen वाला यो अपन देख लिया, हाइड्रोजन गेन का यो देख लिया कि S two C L two है, इन दोनों ने कंबाइन करके ना टू एच सी एल बना लिया। गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन की सी एल पहले अकेला था, इसने इलेक्ट्रॉन लिया है, उसके बाद ये क्या बन गया सी एल नेगेटिव बन गया। तो आदत अपनी होगी ऑक्सीडेशन रिडक्शन। जब ऑक्सीडेशन रिडक्शन है वो वन स्टेप में हो जाए, इकट्ठे हो गए, तो उस केस में आप क्या बोला हाँ रिडॉक्स रिएक्शन।
के कहांगे आप when oxidation and reduction takes place simultaneously, when oxidation and reduction takes place simultaneously, तो उस केस में आप क्या बोलेंगे अपनी जो रिएक्शन होगी वह क्या होगी, रिडॉक्स रिएक्शन होगी। इसका एग्जांपल दे इसका, मैं लिया मैंने ये लिख दिया सी यू ओ प्लस में एच टू, तो इस तरह अपन क्या मिला है सी यू प्लस में एच टू ओ हीट देने पे। तो देखो सी यू था, इस तरह ऑक्सीजन थी पहला, उसके बाद इसने ऑक्सीजन का लूज कर दिया, तो जो ये सी यू ओ है इस तरह तो अपन सी यू मिला, तो इस तरह क्या बोलेंगे क्या हो गया, रिडक्शन होगा। नो एच टू था, इस तरह अपन एच टू ओ, पहले तो एच टू के लिया था, उसने ऑक्सीजन ले लिया, तो इस केस में अपन क्या बोलेंगे क्या हो गया अपना ऑक्सीडेशन हो गया। तो ये अपने दो टॉपिक बच गए, एक तो के कोरोजन, एक के हो गया रेंसिडिटी। तो कोरोजन का मतलब क्या हुआ है कि कोई भी है ना मेटल है, कोई भी मेटल वो आज जब आप उसने इन्वायरमेंट में छोड़ दिया, हमें लिया लोहा ले लिया, तो ते के देखा आप कुछ टाइम बाद उस पर जंग लग गई है। तो सिंपल सी इसकी डेफिनेशन के देवांगे कि कोई भी मेटल है जब किसमें आ जाए इन्वायरमेंटल कॉन्टेक्ट में आओगी तो उस टाइम पे क्या हो जाएगा, वो कोरोजन हो जाएगा। तो इसकी डेफिनेशन लिखांगे तो क्या लिखांगे आप, when any metal comes in contact of environmental factors, कि कोई भी मेटल है जब हुआ इन्वायरमेंटल फैक्टर्स का कांटेक्ट में आओगी तो then it get corroded, it get corroded. तो उस केस में आप क्या बोलांगे कि क्या होगी वह कोरोजन हो गया। इसमें आप कुकर बताया बचाया इसका, हाँ बाई पेंटिंग और बाई गैल्वेनाइजेशन। गैल्वेनाइजेशन का मतलब क्या हुआ है कि जो भी अपना लोहा हुआ है उस पर आप क्या कर दिया कि जिंक की लेयर चढ़ा दिया, तो उस केस में आप क्या बोला हाँ कि वो क्या हुआ है गैल्वेनाइजेशन हुआ है, ठीक है। नुए आप आज सिल्वर हो तो उस पर क्या कर देंगे ब्लैक कोटिंग, कि कोई भी ब्लैक कोटिंग कर दी अपन है सिल्वर पे जो ब्लैक कोटिंग हो जाए वो भी किसका एग्जाम्पल है, कोरोजन का एग्जाम्पल है। इसके जो डैमेज है मैं भी देख सका आप क्या हो जाएगी डैमेजेस में देखना चाहवा तो क्या क्या हो जाएगा कि कार की जो भी बॉडीज हुए हैं उनमें डैमेज हुए हैं। उसके बाद देखो कि मैं लिया कोई भी बड़ी सी यूनिवर्सिटी है उसमें जो भी लोहा हुआ है, यूनिवर्सिटी नहीं सॉरी इंडस्ट्री है, तो उसमें जो युवा लोहा यूज हुआ है तो उस केस में क्या होगा कि वो लोहा अपन टाइम टू टाइम बदलना पड़ेगा, तो इसमें क्या होगा loss of money, loss of money due to exchange of large amount of iron.
quantity of iron. इब के बचे अपना लास्ट टॉपिक रेंसिडिटी। रेंसिडिटी के एक वहाँ जो भी अपने फ़ूड पार्टिकल्स हैं, उनका जो टेस्ट चेंज हुआ है, उसने आपा के बोला है रेंसिडिटी। तो इसने आपा के बोलांगे ऑक्सीडेशन ऑफ़ फैट्स की जो भी अपना भोजन हुआ है, खाना हुआ है, उसमें क्या होगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा किसका, फैट्स का और एसिड्स का in presence of air, in presence of air and oxygen. तो उसने आप के बोलांगे रेंसिडिटी बोलांगे, ठीक है। तो इसमें आप के जो अपन चिप्स देखा, चिप्स का पैकेट में क्या है, वो वह है नाइट्रोजन गैस हुआ है, तो उसने आप के बोलांगे बाई एंटी एंटीऑक्सीडेंट, कि आप कोई भी ऑक्सीडेंट ऐड कर दिया तो उसका अपनी क्या हो जाएगी, रेंसिडिटी बढ़ जाएगी, जैसे नाइट्रोजन हो फ़ूड चिप्स में, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा कि आप इसे कंटेनर में फ़ूड ले आवा जिसमें हवाई ना हो, by packing the food in container where air is not present, ठीक है। तो इसमें आप क्या बोल देंगे रेंसिडिटी। तो जो अपनी आज या फ़र्स्ट यूनिट है या कंप्लीट हो चुकी है। कल मिलांगे बाद में कोई भी नेक्स्ट वीडियो के साथ। इतना ठीक है, आपका समझ आवे तो बता दियो, कोई मॉडिफिकेशन चाहिए है तो वो भी बता दियो। Thanks for watching.